इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे ALLIED BLENDERS and DISTILLERS के बारे में, जिसका आईपीओ कुछ टाइम पहले ही में मार्केट में देखने को मिला था। तो कंपनी ने क्वार्टर वन के नंबर्स को पब्लिश कर दिया। तो पहले बीओडी के आउटकम की बात करें तो क्वार्टर वन को लेकर अनाउंसमेंट हुई है, जिसमें कि स्टैंडलोन प्लस कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स हैं along with the limited review report. उसके बाद सिक्सटीन एजीएम की अनाउंसमेंट हुई है, जो कि छब्बीस सितंबर को होने वाली। तो इसके अलावा अनदर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं है। तो डिविडेंड, बोनस या फिर स्प्लिट से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ नहीं है। तो चलिए देखते हैं ALLIED BLENDERS के इस बार के जो कंसोलिडेटेड नंबर्स हैं वो कैसे रहे। डिटेल्स आपके सामने और सारे फिगर लैक्स में इन करोड़ में बात करेंगे। क्वार्टर वन की अर्निंग्स है फोर की है, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा थर्ड कॉलम में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें, क्योंकि रिजल्ट पब्लिश होते ही थोड़ी देर में अपडेट इस चैनल पे आ जाता है। और इस कंपनी के मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो किसी भी ब्रोकर ने अपना एस्टिमेट इस कंपनी पे नहीं दिया, ना ही आपको कोई आर्टिकल इस पे देखने को मिलेगा। तो बात करते हैं टोटल इनकम की। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस और अदर इनकम को आप ऐड करेंगे तो आएगी टोटल इनकम, जो कि 1908 करोड़ से 1768 पे आ गई, क्वार्टरली 1759 से 1768 पे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो थोड़ी सी इनकम बढ़ी है, बट ईयरली बेसिस पे एक डिप देखने को मिल रहा है। देन अगर एक्सपेंसेस की बात करें तो 1856 से 1692 पे आ गए। जिस तरीके से ईयरली इनकम कम है तो ईयरली एक्सपेंसेस कम है। क्वार्टरली अगर देखेंगे आप तो 1697 से 1692 पे आ गए। तो क्यू ऑन क्यू एक्सपेंसेस बढ़ चुके हैं, जिस तरीके से कंपनी की थोड़ी सी इनकम बढ़ी। देन डिस्कस करते हैं टोटल प्रॉफिट या loss for the period after all the adjustment कितना हुआ। तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन में कंपनी को टू करोड़ सिक्सटी एट लाख का लॉस था, इस बार कंपनी को इलेवन करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। और क्वार्टर फोर में टू करोड़ फोर्टी लाख के लॉस थे, इस बार इलेवन करोड़ का प्रॉफिट हुआ। तो इस बार के जो ALLIED BLENDERS के नंबर है बहुत ही मैसिव है दोस्तों। कंपनी पूरी तरीके से लॉस से निकल के प्रॉफिट में आ चुकी है और इस बार काफ़ी ज़बरदस्त प्रॉफिट दर्ज किया कंपनी ने। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में, पिछले दोनों क्वार्टर में लॉस था तो ईपीएस भी नेगेटिव का पॉइंट वन वन, नेगेटिव का पॉइंट वन जीरो, इस बार प्रॉफिट हुआ तो पॉइंट फोर सिक्स। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं, बिल्कुल मार्केट का भी एक पॉजिटिव रिएक्शन होगा इस पर और शेयर प्राइस में तेज़ी आ सकती है। तो आपके पास ALLIED BLENDERS के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।